ब्रजेश मिश्रा हूं। बहनों भाइयों, जिस प्रकार की दरिंदगी की वारदात बदायूं के भीतर हुई है, उसने पूरी मानवता को स्तब्ध कर दिया है। महिलाओं के प्रति इस प्रकार से क्रूरतम अपराध ये बताते हैं कि हमारे समाज में अभी भी महिलाओं को लेकर किस प्रकार का हमारा आचरण है। और उस आचरण से भी ज्यादा गंभीर बात है UTTAR PRADESH की पुलिस का बिहेवियर पैटर्न। घटना दर घटना सबक न लेना शायद UTTAR PRADESH पुलिस की सबसे बड़ी बदकिस्मती है। आप ये देखकर और ये जानकर हैरान होंगे कि शायद हाथरस के कांड के बाद UTTAR PRADESH की पुलिस ने सीख ली हो, सबक लिया हो, लेकिन बहनों भाइयों नहीं लिया। बार बार वही घटना दोहराई जाती है, बार बार UTTAR PRADESH की पुलिस वही आचरण करती है। इनके आचरण में कोई कमी, कोई तब्दीली आप पाएंगे नहीं। पचास साल की एक महिला मंदिर में पूजा करने जाती है शाम को। वहां मंदिर के महंत और उसके चेलों ने उसके साथ गैंगरेप किया, भयानक तरीके से उसका मर्डर किया और गैंगरेप के दौरान उसके साथ जो विभत्सता और क्रूरता की गई, शायद निर्भया के साथ भी ऐसी क्रूरता और जघन्यता नहीं हुई होगी। यह घटना किसी भी सभ्य समाज के लिए कलंक है और किसी भी हालत में इस प्रकार की घटनाओं को स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए। ऐसी घटनाएं समाज में अस्वीकार्य हैं। यह गुंडा राज को बढ़ाने वाली घटनाएं हैं और उस पर से UTTAR PRADESH पुलिस का बिहेवियर, इंसाफ देने से ज्यादा इंसाफ को कुचलने वाली पुलिस बनती जा रही है हमारी। क्या कारण है? घटनाओं को छिपाना, तथ्यों को तोड़ना, मरोड़ना। सोमवार की रात इस घटना की जानकारी आज जाकर लोगों को लगी, बुधवार को। क्यों? दो दिन तक पुलिस इस मामले को छिपाए रही, एफआईआर तक दर्ज नहीं की। बेटा रोता रहा पुलिस के सामने कि उसकी मां का रेप के बाद मर्डर हुआ है, पुलिस ने नहीं माना। वो तो किसी तरह पोस्टमार्टम रिपोर्ट से बात स्टैब्लिश हुई कि गैंग रेप ब्रूटली हुआ है और उसके बाद मर्डर हुआ है, बेरहमी से कत्ल, यातना देकर कत्ल। ऐसी यातना की हम आप सब कल्पना नहीं कर सकते हैं। शायद तालिबानी भी इस तरह की यातना नहीं देते होंगे जिस प्रकार की यातना देकर उस पचास साल की महिला का कत्ल किया गया। और बेशर्मी और निकम्मापन देखिए UTTAR PRADESH की बदायूं पुलिस का, चौवालीस घंटे तक पोस्टमार्टम नहीं कराया। सूचना देने के अट्ठारह घंटे बाद पुलिस पहुंची। दावा तो आप करते हैं कि दस मिनट में पहुंचेंगे, अट्ठारह घंटे कैसे लग गए पुलिस को वहां पहुंचने में, और चौवालीस घंटे कैसे लग गए पोस्टमार्टम करने में, पैंतालीस घंटे आपको क्यों लग गए एफआईआर दर्ज करने में? यह घटना बताती है कि UTTAR PRADESH की पुलिस इंसाफ कम, इंसाफ को कुचलने में ज्यादा माहिर है।
मैंने तो ये सोचा था कि शायद हाथरस कांड के बाद, अपनी भयानक बदनामी के बाद UTTAR PRADESH के पुलिस मुखिया और उनकी टीम ने कोई सबक लिया होगा, लेकिन बहनों भाइयों, आप इनसे उम्मीद मत करो, इन्होंने कोई सबक नहीं लिया। ये वही भाषा बोलते हैं जो दरोगा इनको बताता है, ऊपर से नीचे तक। ये दरोगा की भाषा सुनते हैं, दरोगा की भाषा बोलते हैं। ये ना तो फील्ड में पर्यवेक्षण के लिए जाते हैं, ना ये मौका मुआयना करते हैं और ना ये घटना की दरियाफ्त करते हैं। एक आवाज जो दरोगा की निकली थाने से तो UTTAR PRADESH की हुकूमत तक एक स्वर में बोलती है। घटना का डिनायल, घटनाओं को कम करके आंकना, पीड़ितों को अपमानित करना और इंसाफ की मुहिम को तोड़ना मरोड़ना, यह काम रह गया है UTTAR PRADESH की पुलिस का। मैं जानना चाहता हूं कि इस घटना की सूचना के पश्चात क्या सीनियर ऑफिसर्स ने फील्ड विजिट की, मौका मुआयना किया? परिवार के लोग जब एफआईआर के लिए तड़प रहे थे, एफआईआर कराई गई? क्यों नहीं कराई गई? सर्किल अफसर का क्या रोल है? एडिशनल एसपी का क्या रोल है? और बदायूं का एसपी क्या कर रहा था? किस बात के लिए इनको कप्तान बनाया जाता है? किस बात के लिए फील्ड में इतने सुपरवाइजरी ऑफिसर रखे जाते हैं? किस काम के लिए? अगर ये सब निकम्मे हैं तो इनको सस्पेंड कर दिया जाना चाहिए, इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की जानी चाहिए, इनके साथ अपराधियों जैसा सलूक किया जाना चाहिए। हमारे समाज में महिलाएं सुरक्षित नहीं है। आप मिशन शक्ति चलाते हैं और यहां महिलाओं के साथ क्या हो रहा है? घटना के बाद भी इंसाफ नहीं। जो ब्रूटैलिटी है, जो क्रूरता है, उसको तो एक तरफ रखिए, उसके बाद भी इंसाफ नहीं। ये शायद उससे भी ज्यादा क्रूरतम घटनाएं हैं। वो तो भला हो सीबीआई का कि उसने हाथरस कांड की जांच की, चारों बलात्कारियों को चार्जशीट किया, जिनको हर कोई बचाने के लिए दौड़ा जा रहा था। लेकिन क्या इस महिला को इंसाफ मिलेगा? 50 साल की इस आंगनबाड़ी सहायिका के साथ जो हुआ है, रूह कांप जाएगी आपकी सुनेंगे तो। फेफड़े तक फाड़ दिए गए थे गैंगरेप के दौरान, शरीर के आंतरिक अंगों को तोड़ मरोड़ दिया गया था, लोहे के रॉड्स डाल दिए गए थे। आप सोच सकते हैं किसी सभ्य समाज में ऐसी इस तरह की हिंसक वारदात, ऐसी क्रूरतम वारदात, शायद जानवरों में भी इस प्रकार का आचरण नहीं होता। शायद वो महिला जंगल गई होती तो उसके साथ ये नहीं होता जो कुछ बदायूं में हुआ। ये बेहद शर्मनाक घटना है भारत के समाज पर।
और इस घटना में दोषी पुलिस अफसरों पर कोई कार्रवाई न करना यह बताता है कि पुलिस ने फिर कुछ नहीं सीखा। ये जैसे थे ये और क्रूर होंगे, अन्यथा कोई कारण नहीं था कि आज बुलंदशहर का वो सर्किल अफसर, एडिशनल एसपी और एसपी को सस्पेंड कर दिया जाना चाहिए था, इन्हें निलंबित कर दिया जाना चाहिए था, इनके खिलाफ एफआईआर होनी चाहिए थी। ये अपने कर्तव्यों का सम्यक निर्वहन नहीं कर पाए, इनका पर्यवेक्षण शिथिल है, इनको काम नहीं आता है, इनको सिर्फ जिला चाहिए, इन्हें सिर्फ सर्किल चाहिए, इन्हें अच्छी पोस्टिंग्स चाहिए। यूपी के दो दो आईपीएस फरार चल रहे हैं, फरार आईपीएस, मौजूदा सिटिंग आईपीएस जो अभी सर्विंग है, एक हत्या करके लूट में के फरार है, दूसरा भ्रष्टाचार में फरार है। ऐसी पुलिस से हम क्या आज उम्मीद करें कि वो हमें इंसाफ देगी? और हम सीखने को तैयार नहीं है। तो बीजेपी ने नारा दिया था 2017 में, न गुंडा राज न भ्रष्टाचार, अब की बार फलाने की सरकार। ठीक इसी नारे के, के साथ भारतीय जनता पार्टी थंपिंग मेजॉरिटी के साथ जीत कराई। भ्रष्टाचार का उदाहरण देखना है तो शमशान की दलाली देखिए, जहां 40% करप्शन, शायद सूडान में भी इतना कमीशन नहीं चलता होगा जितना कि नगर पालिका में गाजियाबाद में आपको देखने को मिला। 40% करप्शन खाए, 25 लोग मर गए दबके शमशान में। शमशान में दलाली के शायद इससे नीचतम उदाहरण कोई हो नहीं सकता। और गुंडा राज का आलम यह है कि बहन बेटियां सुरक्षित नहीं है, गैंगरेप हो रहा है, उन्हें मारा जा रहा है। छह महीने के भीतर ये आंकड़े जो बताते हैं वो चौंकाने वाले हैं। अनगिनत वारदातें हैं गैंगरेप और मर्डर्स की, महिलाओं के साथ हुए क्रूरतम अपराध की। नोटिस पे नोटिस एनएचआरसी और महिला आयोग देता है, उसके बावजूद भी इनकी आंखें नहीं खुलती। तो क्या हुआ उस नारे का जब आपने कहा था कि न गुंडा राज न भ्रष्टाचार, अब की बार बीजेपी सरकार या फलाने की सरकार? न गुंडा राज आप रोक पा रहे हैं और न भ्रष्टाचार। और कार्रवाई के नाम पर या तो एसआईटी बनाई जाएगी या कुछ नहीं मिलेगा तो एसटीएफ को एक्टिव कर दिया जाएगा। मैं जानना चाहता हूं कि जब तक उदाहरण वाली कार्रवाई UTTAR PRADEsh की हुकूमत नहीं करेगी, जब तक सीनियर अफसरों पर आप कार्रवाई नहीं करोगे, तब तक आप इस पुलिस से सीख लेने की उम्मीद छोड़ दीजिए। बलि हमेशा दरोगा चढ़ता है, इंस्पेक्टर चढ़ता है, बहुत दबाव पड़ेगा तो सर्किल अफसर हटेगा। जिस दिन आपने सीनियर अफसरों पर कार्रवाई करनी शुरू कर दी, उस दिन से सारी व्यवस्था ठीक होगी। UTTAR PRADESH पुलिस में जो सड़ांध है वो ऊपर से नीचे है, नीचे से ऊपर नहीं है। लेकिन इस सच्चाई को स्वीकारने में सरकारें भी परहेज करती हैं, डीजीपी हेडक्वार्टर भी परहेज करता है, और उनको नैरेटिव बदलने में ज्यादा आसानी लगती है। और हर घटना को मिनिमाइज करना इनके चरित्र का हिस्सा हो गया है।
अब जब घटना होती है तो ये प्रतीक्षा की जाती है कि पुलिस इसको तोड़ेगी और मरोड़ेगी कैसे। पत्रकारों पर यह आरोप लगता है कि साहब ये खबरों को तोड़ते और मरोड़ते हैं, लेकिन UTTAR PRADESH की पुलिस पर अब यह आरोप लगता है कि वो आपराधिक घटनाओं को तोड़ती और मरोड़ती है। मैं नहीं जानता कि सीबीआई ने किन वजहों से UP Police के अफसरों पर या UTTAR PRADESH सरकार के अफसरों पर या डीजीएमएसपी को क्यों छोड़ दिया है अपनी हाथरस की जांच में, या हो सकता है कि उनकी जांच में अभी आगे कोई सप्लीमेंट्री चार्जशीट आए। लेकिन जब तक सीनियर अफसरों पर कार्रवाई नहीं होगी, आप ये उम्मीद न करिए कि किसी भी प्रकार की कोई कार्रवाई या किसी प्रकार की कोई सीख UTTAR PRADESH की पुलिस या अधिकारी लेंगे, चाहे वो शमशान में दलाली हो और चाहे वो बदायूं का बड़ा सामूहिक बलात्कार कांड हो, कोई सीख लेने के लिए तैयार नहीं है। आप कुछ बयान सुनिए, फिर मैं इस डिबेट को आगे बढ़ाता हूं।
निर्भया से भी घृणित अपराध हुआ है बदायूं में, और वो भी एक पूजा स्थल पर, मंदिर में, मंदिर के महंत और उसके चेलों के द्वारा जो घृणित गैंग रेप और उसके बाद आ, उसकी हत्या जो कर दी गई है, ये अपने आप में UTTAR PRADESH का जंगल राज साबित करने के लिए काफी है।
आप कहते हैं हमने शक्ति मिशन चला दिया, आप कहते हैं हमने UTTAR PRADESH को अपराध मुक्त बना दिया। खाली मंचों पे कहने के लिए आपने शक्ति मिशन और अपराध मुक्त और रोमियो स्कर्ट चलाए हैं। महिलाओं के साथ लगातार अन्याय बढ़ता चला जा रहा है, मंदिरों में महिलाएं सुरक्षित नहीं है। इससे ज्यादा शर्म की बात UTTAR PRADESH की सरकार के लिए हो सकती है प्रभु? कमाल है प्रभु आपका भी।
UTTAR PRADESH में Yogi Aditaynath जी के नेतृत्व की भाजपा सरकार में अगर किसी ने अपराध किया है तो बिना किसी भेदभाव के उसके खिलाफ कार्रवाई की गई है, गिरफ्तारी की गई है और जिस पुलिस अधिकारी कर्मचारी ने अपने कर्तव्य निर्वहन में शिथिलता बरती है उन्हें निलंबित किया गया है, उनके खिलाफ मुकदमा लिखकर उन्हें जेल भी भेजा गया है।
मुख्यमंत्री जी बताएंगे कि केवल ठेकेदार और ईओ के खिलाफ आपने कार्रवाई करके पूरी खानापूर्ति का पटाक्षेप कर दिया। आप कब इसके लिए UTTAR PRADESH की जनता से माफी मांगेंगे? आप उन पीड़ित परिवार के लोगों से कब माफी मांगेंगे जिन्होंने अपनी जान गंवाई है? आपके भ्रष्टाचार के नाते, संरक्षण के नाते UTTAR PRADESH जानना चाहता है।
तो आज मेरे साथ इस कार्यक्रम में अनीता अग्रवाल भारतीय जनता पार्टी से हैं, Surya Pratap Singh former IAS officer हैं और ये आज लखनऊ से बदायूं जा रहे हैं।